हलो फ्रेंट्स आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल में दोस्तों आज का है मेरा कूचन है रूट अंडर 1 प्लस साइन ठीटा बट्टी 1 माइनस साइन ठीटा बराबर सेख ठीटा प्लस 10 ठीटा यह में प्रूब करके दिखाना है चलिए फ्रेंट्स यह मेरा LHS है और यह मेरा RHS है जो बयान साइडी में रहता है उसको हम LHS बोलते है और दहिना साइडी में रहता है उसको हम RHS बोलते है फ्रेंट्स हम सबाल को हम सीध करते है यह हम सीध करना है क्या करना है सीध करके दिखाना है यह हो गया यहां पर हम देखते हैं इसको solution यहां पर हम लिखते हैं सवाल को यह लिए इसको हम हल करते हैं 1 प्लस sin theta बटे 1 माइनस sin theta यह हो गया फिरेंस इसको हम क्या करेंगे इसको हम परमी करन करेंगे क्या करेंगे इसको हम परमी करन करेंगे तहां पर लिखते हैं हरो का परमी करन करने पर हरो का परमी करन करने पर यह हो गया यहां पर एक बारास हम रूट लगा देंगे यहां पर लिखेंगे 1 प्लस sin theta बटे 1 माइनस sin theta यहां परमी करन में क्या होता है कि बीच बला चेंज होता है यह माइनस में है तो प्लस हो जाएगा और same to same रहेगा तो 1 और माइनस हो तो यहां प्लस हो जाएगा और यहां sin theta अज इतना उपर है उतना ही नीचा में रहेगा 1 प्लस sin theta उपर में है तो 1 प्लस sin theta नीचा में भी रहेगा यहां पर देखिए 1 प्लस sin theta और 1 प्लस sin theta दोनों बराबर है तो गुना में है तो square हम लगा देंगे यहां पर में लिखेंगे root अंडर 1 plus sin theta इसका हम स्क्वाइर लगा देंगे बोटे a plus b into a minus b मेरा सूत्र होता है friends यहाँ पर हम लिख देते हैं a plus b into a minus b यह मेरा सूत्र होता है a square minus b square इस सूत्र पर हम इसको हम बइठाएंगे तो हम पुझाएंगे a square a मेरा 1 है a square minus b a square b मेरा sin है तो sin k square हो जाएगा यह हो गया फिर हम आगे हम देखेंगे यहाँ पर लिख देते हैं one plus sin theta whole square है तो whole square चरहा देते हैं बोटे और a square एक ही होता है minus sin square theta यह हो गया यहाँ पर मेरा एक सूत्र है one minus sin square theta सूत्र क्या है बोगल में आपको सूत्र लिख देना है एक जाम में one minus sin square theta बराबर होता है cos square theta यह हो गया यहाँ पर यहाँ लिखेंगे यह रूट अंडर 1 plus sin theta इसके हम square लगा देंगे बोटे one minus sin square theta होता है cos square theta यह हो गया अब आगे देखेंगे हम यहाँ पर देखेंगे काफी इजी तरीका से हम बता रहे हैं दून में square लगा हुआ यहाँ भी square यहाँ भी square है इसको क्या करते हैं एक ही bracket में लिख करके हम whole square हम डाल देते हैं यहाँ पर लिखते हैं one plus sin theta बोटे cos theta इसको हम square चरहा देते हैं यह हो गया और फ्रेंट्स मेरा square से root कट जाता है यहाँ root के मतलब होता है एक बटे दो ऐसे भी लिख सकते हैं चलिए हम लिख देते हैं one plus sin theta बटे cos theta whole square है तो whole square हम डाल देते हैं root के मतलब होता है एक बटे दो दो से दो कट गया यानि क्या बचा one plus sin theta बटे cos theta यह हो गया यहाँ पर फ्रेंट्स मेरा देखते हैं यहाँ पर थोड़ा इस साइड हम बनाते हैं जगा काम है देखें यह बटा पर के जोर किया हुआ है ऐसे पहले बटे फार में हम तोड़ देंगे यहाँ पर लिखेंगे एक बटे cos theta यहाँ पर लिखेंगे एक बटे cos theta गुना सोरी गुना नहीं प्लस है प्लस sin बटे cos sin theta बटे cos theta यह हो गया 1 by cos के क्या होता है 6 theta होता है प्लस sin by cos क्या होता है 10 theta होता है यह हमें प्रूब करना था बराबर क्या आगया RHS आगया यह हमें RHS में प्रूब करना था यह आगया यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं RHS में 6 theta plus 10 theta यहां पर हम देखा देते हैं sec theta plus 10 theta है तो friends, उमीद है कि यह सवाला को समाज में आगे होगा काफी easy तरीका से हमने बता दिया है यहां पर लिख देना है आपको last में प्रूब्ड लिख देना है तो friends, यादि आप हमारे चैनल पर नहीं होते चैनल के सब्सक्राइब कीज़ेगा और वीडियो अचले होते वीडियो के लाइक कीज़ेगा और दोस्तों के साथ सेर कीज़ेगा तो अचले के लिए friends, आज के लिए इतना ही जय हिन, जय भारत, ठैंक्यू